दोस्तों नमस्कार, एक और बहुत ही कठिन सवाल हमारे एक स्टूडेंट ने भेजा है। वो स्टूडेंट जो है हमसे यूट्यूब के माध्यम से जुड़े हुए हैं। आइए उनके प्रश्न को पढ़ते हैं। ये प्रश्न जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देख सकते हैं, प्रश्न है, एक आदमी एक घड़ी को पाँच प्रतिशत हानि पर बेचता है। यदि वह उसे छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये अधिक में बेचे तो दस प्रतिशत लाभ होता है, तब घड़ी का विक्रय मूल्य बताओ। ठीक है, अब ये प्रश्न बहुत ही कठिन है, इसमें किस सूत्र का प्रयोग करें काफ़ी कंफ्यूजन है। ठीक है, देखिए प्रश्न में क्या क्या दिया है। प्रश्न में दिया है कि एक घड़ी है, ठीक है, घड़ी है, घड़ी को वो बेचता है, कितने में बेचता है ये नहीं दिया है, लेकिन यह बता रहा है कि बेचता है तो पाँच प्रतिशत का हानि होता है। ठीक है, बेचता है तो पाँच प्रतिशत का हानि होता है। अब इस लाइन में ना तो घड़ी का क्रय मूल्य दिया है ना तो विक्रय मूल्य दिया है। यदि घड़ी कितने में खरीद के लाया था यह बता दिया रहता तो हम यहाँ पे आसानी से बता देते कि पाँच प्रतिशत हानि में बेचने पर कितना रुपये विक्रय मूल्य होता, लेकिन यहाँ पर केवल पाँच प्रतिशत हानि दिया है। अब उसने सोचा कि जो घड़ी है उसको मैं जब बेच रहा हूँ तो घाटा हो रहा है, तो उसने क्या किया, उस घड़ी की कीमत को बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया, छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये बढ़ा दिया। अब छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये जब बढ़ा दिया तो उसमें जो है घड़ी में अब उसे दस प्रतिशत का लाभ होने लगा। कितना होने लगा, दस प्रतिशत का लाभ होने लगा। अब इसी आधार पे आपको बताना है कि वो घड़ी को लास्ट में कितने रुपए में बेचा था, क्योंकि घड़ी का विक्रय मूल्य पूछा है। अब सोच लीजिए प्रश्न जो है कितने कठिन है। यदि इसी प्रकार से आप थोड़ा सा कितने कठिन है, देखिए और सरलता से समझा रहा हूँ। मान लो मैं इस पेन को बेचता हूँ, इस पेन को यदि मैं पाँच रुपये में बेचता हूँ तो मुझे यदि घाटा हो रहा है तो मैं क्या सोचूंगा, अरे पाँच रुपये में बेचने पर एक घाटा होता है तो क्यों ना इसकी कीमत को मैं बढ़ा दूँ। तो कीमत को मैंने बढ़ा दिया तो अब मुझे लाभ होने लगा। तो आपको बताना है कि मैं इसको कितने में बेचा, बस यही चीज़ ये प्रश्न में पूछा गया है। ठीक है, प्रश्न बहुत कठिन है। इसी प्रकार से यदि आपके पास कठिन प्रश्न है और आपसे नहीं बन पा रहे हैं, नवोदय का कोई प्रश्न हो तो आप हम तक भेज सकते हैं। किस प्रकार से भेजेंगे हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे, लेकिन सबसे पहले इस प्रश्न को हम हल कर लेते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya, आपके अपने दोस्त नारायण देवांगन के साथ। मैं नारायण देवांगन आप सबका स्वागत करता हूं। और देखिए, यदि अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े होंगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और हाँ, यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करना। चलिए इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं पाँच प्रतिशत हानि दिया है। एक और बात बता दें कि हम जो है लाभ हानि प्रतिशत का एक एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से आपके बीच हमने रखे हैं, उसके वीडियो आप देख लीजिएगा। वो वीडियो जो है इसके लास्ट में मैं दे दूंगा, उसमें आपको और ये सब चीज़ क्लियर हो जाएगा। उसमें हमने बताया था कि जब भी ऐसे प्रश्न आते हैं आपको सबसे पहला फोकस करना है कि लाभ या हानि प्रतिशत कितना दिया है। अब यहाँ पर देख लीजिए, हानि दिया है पाँच प्रतिशत, अर्थात इस वस्तु को मान लीजिए घड़ी का जो क्रय मूल्य है, घड़ी के जो क्रय मूल्य है उसे आप मान लीजिए सौ रुपया।
घड़ी का जो क्रय मूल्य है सौ रुपये मान लीजिए, माना वाला है ना, इसको हमको मान रहे हैं, ये वास्तविक क्रय मूल्य नहीं है, हम मानते हैं, जब भी प्रतिशत दिया रहता है हम सौ रुपये मानते हैं। अब सौ रुपये में घड़ी को खरीद के लाया था, मान लीजिए सौ रुपये में खरीद के लाया था, तो सबसे पहले बेचा तो पाँच प्रतिशत की हानि हुआ। पाँच प्रतिशत की हानि अर्थात उसे पाँच रुपये का घाटा हुआ सौ रुपये में, हुआ कि नहीं हुआ? अर्थात जब सौ रुपये में लाया था पाँच प्रतिशत की हानि हुई तो वो पंचानवे रुपये में बेचा, पंचानवे रुपये में ये बेचा था, ठीक है, तभी तो पाँच प्रतिशत की हानि हुई। अब उसने देखा कि पंचानवे रुपये में घाटा हो रहा है तो उन्होंने कीमत को बढ़ा दिया और दस प्रतिशत का लाभ कमाने लगा। दस प्रतिशत का लाभ किस में होगा? सौ रुपये में, अर्थात कीमत क्या हो जाएगा, नया कीमत एक सौ दस रुपया, ठीक है, एक सौ दस रुपये हो गया। सौ रुपये का दस प्रतिशत यानी दस रुपये और, तो एक सौ दस रुपये होगा। अर्थात जब वो पंचानवे रुपये में बेच रहा था तो पाँच प्रतिशत की घाटा और एक सौ दस में बेच रहा है तो दस प्रतिशत का लाभ। अब इसमें आप देख लिए कि जो उत्तर आया यह है एक सौ दस रुपये आया है इस आधार पर, इस आधार पर, ठीक है। अब इसी हम जो माने हैं इसके आधार पर हम इस प्रश्न को हल करेंगे, ठीक है। अब देख लीजिए, पहले जो कीमत था बेचने का पंचानवे रुपया और अब नया कीमत होगा एक सौ दस रुपया, अर्थात एक सौ दस माइनस पंचानवे, अर्थात पहले की तुलना में पच पंद्रह रुपया अधिक में बेचा, पंद्रह रुपया अधिक में बेचा, पंद्रह रुपये अधिक में बेचा तो एक सौ दस रुपये आया है। अब यहीं पे थोड़ा रुकिए, मैं आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर घड़ी का विक्रय मूल्य पूछा है, ये है इसका विक्रय मूल्य, ठीक है। और उसके बाद घड़ी का क्रय मूल्य यदि पूछा रहता तो ये था सौ रुपया, ठीक है, क्रय मूल्य। अब इन्हीं तीनों के आधार पे हमको उत्तर बताना है। यदि घड़ी का क्रय मूल्य पूछा रहता तो आप इसको कैसे लिखते हैं, जबकि अंतर पंद्रह रुपये है, पंद्रह रुपये है तो क्रय मूल्य है, तो क्रय मूल्य है सौ रुपया, ठीक है। कब लिखते हैं इसको, जब यहाँ पर क्रय मूल्य पूछा रहता है। लेकिन यहाँ पर पूछा है विक्रय मूल्य, तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि जब अंतर पंद्रह रुपये है, ये अंतर है, ठीक है, ये अंतर पंद्रह रुपये है तो विक्रय मूल्य है एक सौ दस रुपया, ठीक है। ये अंतर क्या चीज़ है, पहले और उसके बाद के विक्रय मूल्य में। अब प्रश्न में देख सकते हैं छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये अधिक, प्रश्न के अनुसार से जो अंतर राशि है वो छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये है। अब यहाँ पर देखिए पंद्रह रुपये अंतर है तो विक्रय मूल्य एक सौ दस रुपया, यदि एक रुपये अंतर होता तो विक्रय मूल्य होता एक सौ दस बटा पंद्रह, होता कि नहीं होता। अब यहाँ पे अंतर जो है छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये है, छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये है, तो अंतर हो जाएगा एक सौ दस बटा पंद्रह गुणा छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये, ठीक है, छप्पन दशमलव। अब इतना को जब आप हल कर लेंगे, इतना को जब आप हल कर लेंगे तो जो है घड़ी का विक्रय मूल्य ज्ञात हो जाएगा। एक बार और बता दूं, यहाँ पर विक्रय मूल्य पूछा था तो एक सौ दस, यदि क्रय मूल्य पूछा रहता तो सौ रखते। क्लियर है। अब इसे हम हल करते हैं। चलिए इसको हम यहाँ पे हल कर रहे हैं छोटे से जगह पे, ठीक है। ये हो जाएगा एक सौ दस गुणा छप्पन पच्चीस बटा पंद्रह गुणा सौ। ये सौ कहाँ से आया? ये छप्पन पच्चीस में देख सकते हैं दशमलव लगा हुआ है, तो दशमलव हमने हटा दिया, नीचे में आ गया सौ। ठीक है, अब इसे हल करते हैं तो ये एक शून्य कट गया, ये एक शून्य कट गया। ठीक है, तीन पंचे पंद्रह या पाँच तिया पंद्रह, पाँच एकम पाँच, उसके बाद पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच एम पच्चीस, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, उसके बाद हो जाएगा दो और दो बाईस, तीन सत्ते इक्कीस और ये तीन पंचे पंद्रह। अब यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ पचहत्तर, सॉरी ग्यारह गुणा तीन सौ पचहत्तर बटा दस आया है। अब इसे गुणा कीजिए तो ग्यारह और तीन सौ पचहत्तर को, ठीक है, तो ये हो जाएगा ग्यारह पंचे पचपन का पाँच, हासिल आया पाँच, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, पाँच बयासी, ग्यारह तिया तैंतीस और आठ इकचालीस बटा दस, अर्थात यहाँ पे दशमलव लग जाएगा। ठीक है, ये दस को हटाएंगे तो यहाँ पे दशमलव लग जाएगा, अर्थात जो विक्रय मूल्य है वो है चार सौ बारह दशमलव पाँच अर्थात पचास रुपये से। चार सौ बारह दशमलव पचास रुपये में जब वो बेचेंगे तब उसे दस प्रतिशत का लाभ होगा। ठीक है, एक बार और समझा रहा हूँ। सबसे पहले क्या करना है, पाँच प्रतिशत हानि है तो क्रय मूल्य को सौ रुपये मान लो, पाँच प्रतिशत हानि अर्थात पंचानवे रुपये में बेचा, उसके बाद एक सौ दस रुपये में हुआ, कैसे? क्योंकि दस प्रतिशत लाभ कमाया, दोनों में अंतर हो गया पंद्रह रुपया। हम यहाँ पे माने हैं। अब इस पंद्रह रुपया और इसमें हम तुलना करेंगे, जब पंद्रह रुपया है तो विक्रय मूल्य एक सौ दस रुपया, अंतर एक रुपया है तो विक्रय मूल्य एक सौ दस बटे पंद्रह रुपया, और यहाँ पर छप्पन दशमलव दो पाँच रुपये अंतर है तो विक्रय मूल्य हो जाएगा एक सौ दस बटा पंद्रह गुणा छप्पन दशमलव दो पाँच। इसे आप गुणा कर लीजिए, उत्तर मिल गया चार सौ बारह दशमलव पाँच शून्य रुपये। अब हम बात करते हैं कि आप अपने प्रश्नों को किस प्रकार से भेजेंगे। तो देखिए नीचे में एक लिंक दिखाई दे रहा है डिस्क्रिप्शन पे, उसे आप टच कीजिए, अपने प्रश्नों को टाइप करके भेज सकते हैं। वीडियो कैसा लगा अवश्य बताइएगा, लाइक और कमेंट अवश्य कीजिएगा और अधिक से दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगला प्रश्न का वीडियो यहाँ पे आ चुका है, उसे आप अवश्य देख लीजिएगा। धन्यवाद।